Hey guys, welcome back to my channel. I hope कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और अपनी pregnancy को एंजॉय कर रहे होंगे। आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं कि हमारे गर्भस्थ शिशु का हर मंथ में कितना weight होना चाहिए। जैसे जैसे pregnancy बढ़ती है बेबी का weight भी बढ़ना चाहिए, तो वो weight कितना कितना होना चाहिए, कितना कितना हर महीने बढ़ना चाहिए, वो जानना एक माँ के लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है। उसी हिसाब से उनको अपनी डाइट करनी पड़ती है। अगर गर्भस्थ शिशु का weight जो है वो बहुत कम है तब भी आपके लिए प्रॉब्लम हो सकती है, और अगर बहुत ज़्यादा है तो भी आपके लिए प्रॉब्लम हो सकती है। वो कैसे? अगर गर्भस्थ शिशु का weight बहुत कम है तो आपकी नॉर्मल डिलीवरी में आपको बहुत सारी दिक्कत आ सकती है, क्योंकि बेबी क्या होता है जब वो कमज़ोर होता है तो वो अपना फोर्स नहीं लगा पाता है अंदर से, तो वो बाहर के लिए नहीं आ पाता है और सिजेरियन करना पड़ता है। और अगर गर्भस्थ शिशु का weight बहुत ज़्यादा है, फोर के जी से ज़्यादा है, तो डॉक्टर बोलते हैं कि नॉर्मल डिलीवरी पॉसिबल नहीं होगी, आपको सी सेक्शन के लिए जाना पड़ेगा। तो इसलिए आपको weight का बहुत जानना ज़रूरी है कि बच्चे का weight कैसे मेज़र करें हम, कितना सही है कितना नहीं है। तो चलिए वीडियो में जानते हैं। वीडियो आपके लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, तो वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ऐसी बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। बेबी का weight किस तरीके से बढ़ रहा है आपको ये आपके अल्ट्रासाउंड से पता चल जाएगा। हर अल्ट्रासाउंड में आपके बेबी का weight लिखा हुआ होगा, वहाँ से आप देख सकती हैं। तो पहले महीने का weight यहाँ पे ऐड नहीं किया जाता है क्योंकि बच्चा बहुत छोटा होता है। दूसरे महीने में बेबी का weight 9 ग्राम तक होना चाहिए, तीसरे महीने में 28 ग्राम होना चाहिए, फोर्थ मंथ में 140 ग्राम होना चाहिए, फाइव मंथ में 340 ग्राम होना चाहिए, सिक्स मंथ में 680 ग्राम होना चाहिए, सेवन मंथ में बच्चे का weight 900 ग्राम से 1350 ग्राम होना चाहिए। मतलब अगर 900 से 1350 ग्राम के बीच में है तब आप समझ सकते हैं कि बेबी का weight ठीक है। 8 मंथ में 1800 ग्राम से 2270 ग्राम होना चाहिए, 9 मंथ में 2500 ग्राम से 3500 ग्राम तक होना चाहिए। बेबी का जो बर्थ weight होता है, जब बेबी जन्म लेने वाला होता है उस टाइम बच्चे का weight अगर 2.5 किलो से लेके 4 केजी तक है तो बेबी का weight जो होता है वो नॉर्मल माना जाता है और इस weight का बेबी एकदम ठीक होता है, स्वस्थ होता है। तो I hope कि आपको एक हेल्दी वेल्दी बेबी मिले, इसलिए आप अपना डाइट का ज़रूर से ध्यान रखिए, अच्छी चीज़ें खाइए, न्यूट्रिशन वाला फूड खाइए, अपना ध्यान रखिए। अगर आप अपना ध्यान रखेंगी तो बेबी स्वस्थ होगा। I hope कि वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा होगा। ऐसी बहुत सारी वीडियोस के लिए, pregnancy से जुड़ी वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, thank you so much for watching. Thank you.